Student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग टेंथ क्लास का हिंदी का बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो देख सकते हैं आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए, ये हिंदी का लास्ट वीडियो है फ्रेंड, अगर आप वन टू नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे फ्रेंड, वहां से जाकर आप वन टू देख सकते हैं। ये तीसरा लास्ट वीडियो है, बिल्कुल इसी में से आने वाला है। तो चलिए पहला नंबर जो क्वेश्चन है देखते हैं। देख सकते हैं पहला नंबर जो क्वेश्चन है वह इस प्रकार से है कि जाति प्रथा श्रम विभाजन मान लिया जाए तो स्वाभाविक विभाजन नहीं है। तो यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो यह पंक्ति है जो है श्रम विभाजन की है। किसकी है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा की यह पंक्तियां हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देख सकते हैं कि मदन और कासू के बीच के झगड़े का झगड़ा क्यों हुआ था? तो मदन और कासू के बीच झगड़ा हुआ था लट्टू खेलने, देख सकते हैं लट्टू खेलने की ललक से, लट्टू खेलने की ललक से मदन और कासू के बीच झगड़ा हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किसकी खोज से हमारी ऐतिहासिक चेतना में नया अन्याय, देख सकते हैं अध्याय जुड़ गया है। तो किसकी खोज से हमारी ऐतिहासिक चेतना में नया अध्याय जुड़ गया है? तो यह संस्कृत से। किससे? संस्कृत से। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जहाज के डेक पर खड़े कितने वर्षों तक सर, देख सकते हैं सर जोन्स ने देखा कि सूर्य सूर्य उपरांत सागर में डूब रहा है। तो यह पैंतीस वर्षों तक, कितने? पैंतीस वर्षों के। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकेडमी प्राप्त हुआ? तो हजारे प्रसाद, देख सकते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस रचना पर साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो आलोक पर्व। किस पर? आलोक पर्व पर उन्हें साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं उलझ खलता पशु की प्रवृत्ति है, सब का बंधन मनुष्य का स्वभाव है। यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो यह पंक्ति है जो नाखून क्यों बढ़ते हैं के हैं। किनकी है? नाखून क्यों बढ़ते हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मोहम्मद गजनबी के बाद किन शासकों ने अपने सिक्के पर नागरी शब्द खुदवाए थे? तो मोहम्मद गजनी के बाद खुदवाए थे मोहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी, शेर शाह ने। किसने? अलाउद्दीन शेर शाह ने। देख सकते हैं सिक्कों की जो नागरी शब्द हैं वह खुदवाए थे।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वेतमा दान पत्र कब का है? तो वेतमा दान पत्र है जो दस सौ बीस ईस्वी का है। कब का है? दस सौ बीस ईस्वी का है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कुहासा शीर्षक कहानी संग्रह किस लेखक की रचना है? कुहासा शीर्षक कहानी है जो अमरकांत की रचना है। किनकी रचना है? <coughs> अमरकांत की रचना है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निर्मला ने किसे फटी पुरानी दरी दे दी थी? तो निर्मला ने जो फटी पुरानी दरी दे दी थी बहादुर को। किसको? बहादुर को फटी पुरानी दरी दे दी थी। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अंग्रेज कवि टेन, देख सकते हैं, टेनिसन ने किस लैटिन कवि पर कविता लिखी थी? तो यह लिखी थी वर्जिल पर। किस पर? वर्जिल पर लिखा था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिरजू महाराज को संगीत भारती में कौन लाया? तो बिरजू महाराज को संगीत भारती में कपिला जी ने लाया था। किसने? कपिला जी ने लाया था। बिरजू महाराज को संगीत भारती में कौन लाया था? कपिला जी ने लाया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि आंद्रे व्रत, देख सकते हैं रेने शाह और पाल एलुआर ने मिलकर कितनी संयुक्त कविताएं अवेन्यू में रहकर लिखी? तो अवेन्यू में रहकर लगभग तीस कविता लिखा था। कितना? तीस कविता लिखा था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पेड़ पर कमरा शीर्षक कहानी किनकी संग्रह रचना है? तो पेड़ पर कमरा है जो विनोद कुमार शुक्ल की रचना है। किनकी रचना है? विनोद कुमार शुक्ल की रचना हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कौन ठंड से कांप रहा था? तो कौन ठंड से कांप रहा था? तो यह दीदी, देख सकते हैं दीदी है जो ठंड से कांप रहा था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रख्यात शास्त्रीय गायिका गिरिजा देवी के जीवन और संगीत साधना पर यतीन्द्र मिश्र द्वारा लिखी गई पुस्तक निम्न में से कौन है? तो यतीन्द्र मिश्र के द्वारा लिखी गई पुस्तक है गिरिजा है। क्या हो जाएगा? गिरिजा हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि शहनाई और काशी से बढ़कर कोई जन्नत नहीं इस धरती पर हमारे लिए, यह कथन किनका है? तो शहनाई और काशी से बढ़कर कोई जन्नत नहीं है धरती पर हमारे लिए, तो यह बिस्मिल्लाह खान का है। किसका? बिस्मिल्लाह खान का है।
तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? तो वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी लंदन गए थे। कहाँ गए थे? लंदन गए थे। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, शिक्षा और संस्कृति शीर्षक पाठ साहित्य कौन सी विद्या है? तो शिक्षा संस्कृति पाठ साहित्य है जो शिक्षा शास्त्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शिक्षा शास्त्र है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भग्गू अगर नरेन घर में घुसे तो साले के हाथ पैर तोड़कर बाहर फेंक देना, किसने कहा था? तो भग्गू अगर घर में घुसे तो नरेन घर में घुसे तो साले को हाथ पैर तोड़कर फेंक देना, तो यह पिताजी ने कहा था। किसने? पिताजी ने कहा था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि क का उच्चारण स्थान क्या है? तो क का जो उच्चारण स्थान कंठ से हो जाएगा। क का उच्चारण स्थान कंठ से हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जिन शब्दों का उच्चारण नाक मुंह से होता है, उच्चारण में लघुता रहती है, उन्हें क्या कहते हैं? तो जिनका उच्चारण नाक और मुंह से होता है उन्हें अनुनासिक कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुनासिक कहते हैं। <coughs> यानी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अहंकार शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? अहंकार शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा अहम प्लस कार। क्या हो जाएगा? अहम प्लस कार हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में कौन शुद्ध शब्द है? निम्न में से कौन शुद्ध शब्द हो जाएगा? तो प्रणाम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रणाम है जो शुद्ध शब्द हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मोहन शब्द कौन संज्ञा है? तो मोहन शब्द हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। मोहन शब्द हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। नेक्स्ट, चित्र शब्द कौन सा लिंग है? तो चित्र हो जाएगा पुल्लिंग। चित्र क्या हो जाएगा? चित्र हो जाएगा पुल्लिंग हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भाप शब्द है तो भाप हो जाएगा तत्सम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भाप है जो तत्सम शब्द हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पंडित का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? तो पंडित का स्त्रीलिंग रूप हो जाएगा पंडिताइन। क्या हो जाएगा? पंडिताइन हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हिंदी में कितने कारक हैं? तो हिंदी में कारक हो जाएगा आठ कारक। हिंदी में आठ कारक हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मछुए ने मछली मारा किस कारक का उदाहरण है? मछुए ने मछली मारा तो ने, तो यह हो जाएगा कर्म कारक का उदाहरण। किसका? कर्म कारक का उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि आप क्या राय देते हैं किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो आप क्या राय देते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। किसका? निश्चयवाचक सर्वनाम का। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कुछ लड़के खेल रहे हैं किस विशेषण का उदाहरण है? कुछ लड़के खेल रहे हैं संख्यावाचक विशेषण। कौन सा विशेषण? संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा।
क्रियाओं के आधार पर निरंतर को कहते हैं, तो क्रियाओं के आधार पर निरंतर को वर्तमान काल कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्तमान काल कहते हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, चिड़िया शब्द हो जाएगा, तो चिड़िया शब्द हो जाएगा तत्सम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चिड़िया शब्द हो जाएगा तत्सम। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बनावट के विचार से शब्द के कितने भेद हैं? बनावट के विचार से शब्द के दो भेद हैं। बनावट के विचार से शब्द के दो भेद हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सपूत में उपसर्ग क्या हो जाएगा? तो सपूत में उपसर्ग हो जाएगा स। सपूत में उपसर्ग क्या हो जाएगा? स हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बंधु शब्द में प्रत्यय, तो बंधु शब्द में प्रत्यय हो जाएगा उ। बंधु शब्द में प्रत्यय हो जाएगा उ। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्र का विशेषण क्या हो जाएगा? यहाँ पे देख सकते हैं राष्ट्र का विशेषण क्या हो जाएगा, तो राष्ट्र का विशेषण हो जाएगा राष्ट्रीय। क्या हो जाएगा? राष्ट्र का विशेषण हो जाएगा राष्ट्रीय। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सपरिवार शब्द कौन समास है? तो सपरिवार शब्द हो जाएगा वह बहुव्रीहि समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अग्नि शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो अग्नि शब्द का विलोम हो जाएगा जल। अग्नि शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? जल हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गुरु नानक क्या करते हुए अपने प्राण त्याग दिए थे? तो गुरु नानक क्या कहते हुए अपने प्राण त्याग दिए थे? तो वाहे गुरु। क्या? वाहे गुरु कहते हुए अपने प्राण त्याग दिए थे। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गुरु नानक का जन्म स्थान कब हुआ था? गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? तो गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर को हुआ था। कब हुआ था? गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर को हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मोहन रावी रसखानी लाखी अब दग अपने नाही किस कविता की पंक्तियां हैं? तो यह पंक्तियां हैं प्रेमायनी श्री राधिका की हैं। किसकी हैं? प्रेमायनी श्री राधिका की है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि घनानंद ने नदीर शाह के सिपाहियों को कितनी मुट्ठी क्या दिया? देख सकते हैं घनानंद ने नदीर शाह के सिपाहियों को तीन मुट्ठी क्या दिया था? तो घनानंद ने नदीर शाह के सिपाहियों को तीन मुट्ठी हीरा दिया था। क्या दिया था? हीरा दिया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्वदेशी शीर्षक कविता के रचनाकार कौन है? तो स्वदेशी शीर्षक कविता के रचनाकार बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन है। कौन है? बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
भारत माता शीर्षक कविता किस कविता संग्रह से संकलित है? तो भारत माता जो शीर्षक कविता है वह किससे संकलित है? तो ग्राम्य से संकलित है। किससे? ग्राम्य से, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि दैन्य जड़ित अकल, देख सकते हैं, अपकल लख नत चितवन अधरे में चीर नीरव रोदन, यह पंक्ति किस कविता की है? तो यह पंक्ति है जो भारत माता की है। किनकी है? भारत माता की यह पंक्तियां हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि परशुराम की प्रतीक्षा किनकी रचना है? परशुराम की जो प्रतीक्षा है वह रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। किनकी? रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कवि रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार जनतंत्र का देवता कौन है? तो कवि रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार जनतंत्र का जो देवता है वह किसान मजदूर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? किसान और मजदूर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे पचास नंबर प्रश्न देखेंगे कि सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन को हिंदी के अलावा और किस भाषा का ज्ञान था? तो सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन को संस्कृत, अंग्रेजी, फारसी, तमिल इन सभी भाषाओं का ज्ञान था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हिरोशिमा शीर्षक कविता किस कविता संग्रह से संकलित है? तो हिरोशिमा है जो इटालियम से संबंधित है। किससे है? इटालियम से संबंधित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बचाना है जंगल को, बचाना है जंगल को मरुस्थल हो जाने से, बचाना है जंगल को मरुस्थल हो जाने से, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वीरेंद्र डंगवाल के अनुसार हमारी नींद में भी क्या चलता रहता है? तो वीरेंद्र डंगवाल के अनुसार हमारी नींद में ही धरती चलती रहती है। क्या? धरती चलती रहती है। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि कवयित्री अनामिका कहाँ की रहने वाली हैं? तो कवयित्री अनामिका हैं जो गुजरात के रहने वाली है। कहाँ के? गुजरात के रहने वाली है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पहली विफल पर छलके आंसू हैं शायद प्रथमाक्षर सृष्टि का विकास कथा, यह पंक्ति किस कविता की है? तो यह पंक्ति है अक्षर ज्ञान की है। किनकी है? अक्षर ज्ञान की है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जीवनानंद दास का निर्धन कितने साल के उम्र में हुआ था? तो जीवनानंद दास जी का निधन हुआ था साठ साल के उम्र में। कितना? साठ साल के उम्र में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है झरा पलक किन की रचना है? तो झरा पलक है जो जीवनानंद दास की रचना है। किनकी रचना है? जीवनानंद दास की रचना है झरा पलक। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
जीवनानंद दास बंगला के किस काल के प्रमुख कवि हैं? तो जीवनानंद दास जी हैं जो बंगला के मध्यकाल के प्रमुख कवि थे। किस काल के? मध्यकाल के। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि टेल्स ऑफ अलामाइटी क्या है? तो टेल्स ऑफ अलामाइटी काव्य संग्रह है। क्या है? काव्य संग्रह है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, रेनर मारिया रिल्के का जन्म कब हुआ था? तो रेनर मारिया रिल्के का जन्म 1875 में हुआ था। कब हुआ था? 1875 में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वैतनिक शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो वैतनिक शब्द का विलोम हो जाएगा अवैतनिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वैतनिक शब्द का विलोम हो जाएगा अवैतनिक। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा? तो अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा अपना काम निकालना। क्या हो जाएगा? अपना काम निकालना। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जो व्याकरण जानता है के लिए एक शब्द हो जाएगा। जो व्याकरण जानता है व्याकरणम, देख सकते हैं व्याकरण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे चौसठ नंबर क्वेश्चन है कि पति का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो पति का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा वल्लभ। क्या हो जाएगा? वल्लभ हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में शुद्ध वाक्य कौन है? तो शुद्ध वाक्य हो जाएगा प्रधाना अध्यापक लड़कों का चुनाव करेंगे। प्रधानाध्यापक हैं जो लड़कों का चुनाव करेंगे। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बिजली चमकती है किस वाक्य का उदाहरण है? तो बिजली चमकती है, देख सकते हैं बिजली चमकती है जो सरल वाक्य का उदाहरण हो जाएगा। किस वाक्य का? सरल वाक्य का उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बरगद और पीपल के घनी घाव, देख सकते हैं घनी छाप से हम बहुत सुख मिलता। तो बरगद और पीपल के घनी छाप से हमें बहुत सुख मिलता, तो यह सर्वनाम पदबंध है। कौन सा? सर्वनाम पदबंध है। देख सकते हैं अड़सठ नंबर क्वेश्चन की बात किया, राम आया और सो गया किस वाक्य का उदाहरण है? तो यह मिश्र वाक्य हो जाएगा। राम आया और सो गया तो यह मिश्र वाक्य का उदाहरण हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, गौरी शंकर कौन सा समास हो जाएगा? यहाँ पे देख सकते हैं गौरी शंकर हो जाएगा जो द्वंद्व समास हो जाएगा। कौन सा समास? द्वंद्व समास। गौरी शंकर हो जाएगा जो द्वंद्व समास हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं लोहा का विशेषण क्या हो जाएगा? लोहा का विशेषण हो जाएगा लौह। लोहा का विशेषण क्या हो जाएगा? लौह हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, खिंचाव शब्द में प्रत्यय, तो खिंचाव में प्रत्यय हो जाएगा आब। खिंचाव शब्द में प्रत्यय क्या हो जाएगा? आब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अनजान, तो अनजान शब्द में उपसर्ग हो जाएगा, अनजान शब्द में उपसर्ग हो जाएगा अन। क्या हो जाएगा? अनजान शब्द में उपसर्ग हो जाएगा अन्न हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, जूता शब्द है, तो जूता शब्द हो जाएगा देसेज। क्या हो जाएगा? जूता शब्द है जो देसेज हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तूने गया होगा यह कौन काल है? तूने गया होगा यह भूतकाल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तूने गया होगा यह भूतकाल है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, श्याम आम खाता है यह किस क्रिया का उदाहरण है? तो श्याम आम खाता है यह सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। किस क्रिया का? सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, मेरा एक कुत्ता जो नेपाल से लाया गया है किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो यह अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। किसका? अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। नेक्स्ट, परिचारिक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो परिचारिक शब्द का स्त्रीलिंग हो जाएगा परिचारिका। क्या हो जाएगा? परिचारिका हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए यह किस कारक का उदाहरण है? तो हे भगवान हो जाएगा जो संबोधन कारक का उदाहरण है। किसका? संबोधन कारक का उदाहरण है। चलिए 79 नंबर क्वेश्चन है, आंसू शब्द का लिंग क्या हो जाएगा? तो आंसू का हो जाएगा स्त्रीलिंग। आंसू क्या है? आंसू स्त्रीलिंग हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 80 नंबर प्रश्न की बात की जाए, 80 नंबर प्रश्न की बात की जाए, देख सकते हैं पाकिस्तान शब्द कौन सी संज्ञा है? तो पाकिस्तान शब्द हो जाएगा जो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से शुद्ध शब्द कौन हो जाएगा? तो शुद्ध अशुद्ध शब्द कह रहा है तो भाग्यवान क्या हो जाएगा? भाग्यवान है जो यह अशुद्ध शब्द हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सीमांत का संधि विच्छेद क्या होगा? तो सीमांत का संधि विच्छेद हो जाएगा सीमा प्लस अंत, सीमा प्लस अंत हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि टवर्गी न का उच्चारण स्थान क्या है? तो टवर्गी न का उच्चारण स्थान कंठ से होता है। टवर्गी न का उच्चारण स्थान कंठ से होता है, टवर्गी न का उच्चारण। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जिसके उच्चारण श्वास से पूर्व अल्प मात्रा में निकलने और जिसमें हर देख सकते हैं जिसमें हकार जैसी ध्वनि नहीं होती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें अल्प प्राण कहते हैं, अल्प प्राण व्यंजन कहते हैं। देख सकते हैं पचासी नंबर क्वेश्चन है कि भाषा के कितने रूप हैं? तो भाषा के हैं तीन रूप। भाषा के कितने रूप हैं? तीन रूप हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि दही वाली मंगम्मा शीर्षक कहानी का अनुवाद किसने किया? तो दही वाली मंगम्मा शीर्षक कहानी का अनुवाद बी आर नारायण ने किया था। किसने? बी आर नारायण ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, माजी सोने जैसा बेटा पैदा किया ऐसा किसने कहा? तो ऐसा लेखक ने कहा, लेकिन यहाँ पे नहीं है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। <clears throat> माजी ऐसा सोने जैसा बेटा पैदा किया, यह लेखक ने कहा था, यानी देख सकते हैं इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। 88 नंबर प्रश्न है कि सीता को रसमलाई किसने भेजी थी? तो सीता को रसमलाई भेजी थी नारायण की पत्नी ने। किसने? नारायण की पत्नी ने सीता को रसमलाई भेजी थी। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किसे अपने मृत पति पर बहुत गुस्सा आया? तो किसे अपने मृत पति पर बहुत गुस्सा आया था? तो बल्ली अम्बाल को। किसको? बल्ली अम्बाल को, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है <clears throat> कि बेटी को अस्पताल में नहीं बेटे के घर छोड़ जा रही हैं ऐसा मान लीजिए, यह किसने कहा था? तो यह कहा था, देख सकते हैं यह, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो यह शीर्षक पाठ की है माँ की। किसकी? माँ की है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि शहर में रोज आकर दही देने और महीने के बाद पैसे लेने को क्या कहते हैं? तो शहर में रोज आकर दही देने और महीने के जो पैसे लेने को क्या कहते हैं? तो यह बाड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? बाड़ी कहते हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि उड़ीसा सरकार के वाणिज्य, देख सकते हैं वाणिज्य यातायात विभाग में विशेष सचिव कौन थे? तो कौन थे? तो यह सातकोड़ी होता थे। कौन थे? सातकोड़ी होता थे। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि लक्ष्मी के लिए पूर्वज कितना खेत छोड़े गए थे? तो लक्ष्मी के लिए पूर्वज खेत छोड़ गए थे एक बीघा। कितना? एक बीघा खेत छोड़ गए थे। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है <clears throat> कि देख सकते हैं पामपति किस रोग से पीड़ित था? तो पामपति को मेनिजाइटिस रोग था। कौन सा रोग? मेनिजाइटिस रोग था पामपति को। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी का अंत किस घटना से होता है? तो धरती कब तक घूमेगी कहानी का अंत होता है सीता ने घर छोड़ दिया। सीता ने घर छोड़ दिया।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि माँ शीर्षक कहानी किस भाषा में लिखी गई है? तो माँ शीर्षक कहानी गुजराती भाषा में लिखी गई है। किस भाषा में? गुजराती भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कैलाश की पत्नी का क्या नाम था? तो कैलाश की पत्नी का नाम राधा था। क्या नाम था? कैलाश की पत्नी का नाम राधा था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, <clears throat> बल्ली अम्बाल को कितने नंबर कमरे में जाने के लिए कहा गया? तो बल्ली अम्बाल को 48 नंबर कमरे में जाने के लिए कहा गया। कितना नंबर? 48 नंबर कमरे में जाने के लिए कहा गया। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मांझी और उसका पुत्र किस गाड़ी में बैठकर विदा हुए? तो मांझी और उसका पुत्र है जो बैलगाड़ी में बैठकर विदा हुए थे। किस गाड़ी में? बैलगाड़ी में बैठकर विदा हुए थे। चलिए यहाँ पे 100 नंबर क्वेश्चन है कि काला पानी किसका लोकप्रिय उपन्यास है? तो काला पानी किसका लोकप्रिय उपन्यास हो जाएगा? तो यह ईश्वर पेटलीकर का है। किसका? ईश्वर पेटलीकर का। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए लास्ट वीडियो फ्रेंड, तीसरा पार्ट है। अगर आप 1 2 नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहां से जाकर आप 1 2 पार्ट देख सकते हैं। तो चलिए आई होप आज के लिए इतना ही फ्रेंड, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।